नमस्ते बच्चों, आशा करती हूँ आप घर पर होंगे और सेफ होंगे आज हम पढ़ेंगे कक्षा 10 CBSC हिंदी कोर्स एक अपाठ सूर के पद परंदु पहली सूरदास जी के जीवन के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त कर लेते हैं सूरदास जी का जन 1478 में माना जाता है महाप्रभु वल्लभाचारे के शिश्य सूरदास अस्ट छाप के कवियों में सरवाधिक प्रसिद हैं सन 1583 में बरसोली में उनका दिहांद हुआ उनके तीन ग्रंत सूर सागर, साहिते लहरी और सूर सारावली में सूर सागर ही सबसे अधिक प्रसिद हुआ है खेती और पशुपालन वाले भारतिय समाज का दैनिक अंतरंग चेतर और मनुष्य की स्वभाविक वरतियों का चितरन सूरदास जी की कविता में मिलता है सूर वाधसले और श्रंगार के श्रिस्ट कवी माने जाते हैं कृष्ण और गोपियों का प्रेम सहज मानविय प्रेम की प्रतिष्ठा बनता है सूर ने मानव प्रेम की गौरव गाथा के माध्यम से सामाने मनुष्यों को हीनता बोध से मुक्त किया और उनमें जीने की ललक पैदा की इनकी कवीता में ब्रज भाशा का निखरा हुआ रूप है वह चली आ रही लोक गीतों की परंपरा की एक श्रेष्ट कड़ी मानी जाती है अब जो पद आपके पाठ में हैं वे सूर सागर के भ्रमर गीत से हैं कृष्ण जब मथूरा चले गए तो उनकी अनुपस्तिती में गोपियां व्याकुल हो उठी विरह वेदना से जलती गोपियां कृष्ण को बुलाने के जतन करने लगी किन्तु कृष्ण ने स्वयमना आकर अपने प्रियमित्र उधव को गोपियों के पास भेजा और उधव जो निर्गुन ब्रह्म और योग साधना के उपासक थे वे गोपियों को भी यही संदेश देना चाहते थे ताकि गोपियों की विरह वेदना शांत हो सके परन्तु गोपियां ज्यान मार्ग पर नहीं चलना चाहती थी वे तो प्रेम मार्ग अधिक पसंद करती थी वे तो कृष्ण की भगती और उनके प्रेम में ही अपना जीवन व्यतीत करना चाहती थी इस कारण उन्हें उधव का यह संदेश पसंद नहीं आया तभी वहाँ एक ब्रहमर आ गया ब्रहमर यानि भावरा एक काले रंग का इंसक्ट होता है जो फूलों का पराग गहन किया करता है यही से ब्रहमर गीत का आरंप हुआ गोपियोंने ब्रहमर के माध्यम से उधव पर कटाक्ष किये हैं पाट के पहले पद में गोपिया उधव को बड़ा भागे शाली कहती है क्योंकि उधव प्रेम के बंधन में नहीं बंधे और प्रेम में प्राप्त होने वाली विरह वेदना का उन्हें कोई ग्यान नहीं दूसरे पद में गोपियों ने श्री कृष्ण के प्रति प्रेम की गहराई को अभिव्यक्त किया है तीसरे पद में गोपियों ने योग साधना के संदेश को कड़वी ककड़ी के समान बता कर कृष्ण के प्रती अपने एकनिस्ट प्रेम में द्रड़ विश्वास प्रगट किया है और चोथे पद में गोपियां उल्हाना देती हैं कि कृष्ण तो पहले से ही बहुत चतुर थे और अब उन्होंने ओर राजनीती पढ़ ली है पहले पद में गोपिया उधव को संबोधित करते वे कहती हैं कि उधो तुम हो अती बढ़ भागी अपरस रहत सनेह तगाते नाहिन मन अनुरागी पुरईन पात रहत जल भीतर तारस देह न दागी जोजल महा तेल की गागरी बून न ताको लागी प्रीती नदी में पावना बोर्यो दृष्टिना रूप परागी सूरदास अबलाहम भोरी गुड़ चाटी जो पागी बढ़ भागी भाग्यवान अपरस सदैव रहत रहता है सनेह तगा सनेह के धागे नाहिन नहीं अनुरागी अनुराग पुरईन पात कमल का पत्ता दागी दाग नहीं लगना तेल की गागरी मटकी तेल की लगी हुई मटकी और प्रीती नदी यानि प्रेम की नदी बोर्यो यानि डुबोई परागी यानि रस लेना इन पंक्तियों में गोपिया उधव पर व्यंग करती हुई कहती है कि हे उधव तुम तो बहुत भागेशाली हो क्यों भागेशाली हो? क्योंकि तुम कृष्ण के पास रहे कर भी उनके प्रेम और स्नेह से वंचित हो और प्रेम में प्राप्त होने वाली पीडा का भी अनुभव तुमें नहीं हुआ है प्रेम में प्राप्त होने वाली विरह वेदना का अनुभव भी तुमने नहीं किया है इसलिए हे उद्धव तुम बड़े भागेशाले हो आपरस रहत स्नेहे तगाते नाहिन मन अनुरागी सदैव तुम स्नेहे के धागे के साथ रहते हो स्नेह के धागा श्रीकृष्ण को कहा गया है साक्षात प्रेमा अवतार थे भगवान श्रीकृष्ण तो इसलिए गोपिया कहती है कि तुम सदैव स्नेह के धागे के साथ रहती हो तब भी तुम्हारे मन में उनके ब्रति कोई अनुराग उत्पन नहीं हुआ कोई प्रेम उत्पन नहीं हुआ जिस प्रकार से पूरी नपातर रहते जल भीतर तारस देहना त्यागी जैसे कमल का पत्त अ हर समय जल के भीतर रहता है उस पर भी उसकी देव पर जल की एक भूंद भी नहीं ठहरती नहीं जल का कोई दाग उस पर लगता है जिस प्रकार से तेल की लगी हुई मटकी को यदि पानी के अंदर छोड़ दें तो उस पर जल की एक बूंध भी नहीं ठहरती है उसी प्रकार से हे उधव तुम हर समेश्री कृष्ण के साथ रहते हो तो उनके प्रती तुम्हारे ह्रदय में प्रेम उत्पन नहीं हुआ प्रीती नदी में पावना बोर्यो दृष्टिना रूप परागी और ना ही तुमने प्रेम की नदी में अपने पाव डुबाए है और ना ही तुम्हारे नेत्रों ने उनके रूप सोंदरे को कृष्ण के रूप सुंदर्य का पराग ही ग्रहन किया है गोपियां कहती है कि हम तो अबला और भोली हैं और श्री कृष्ण के प्रेम में इस तरीके से पढ़ गए हैं जिस प्रकार से चीटियां गुड के प्रती अकर्शित होती हैं चीटियां गुड पर चिप्टी रहती है इसी प्रकार से हम भी कृष्ण के प्रेम में लीन है अब हम उनसे अलग नहीं हो सकते हैं दूसरे पद में गोप्या कहती हैं कि मन की मन ही माज रही कहिए जाई कौन पे उधो नाही परत कही अवधी असार आस आवन की तनमन विथा सही अब इन योग संदेशी नी सुनी सुनी विरही नी विरह दही चाहती हुती गुहारी जितही ते उरतेधार बही सूरदास अब धीर धरई क्यों मरजादान लही इसका भावार्थ इस प्रकार है कि कौप्या कहते कि हमारी तो मन की मन में ही रह गई मांज रही रह गई कि हमने बहुत सारे स्वपन संजोई हुए थे कि कृष्णा आएंगे तो हम उनसे ये ये बाते करेंगे इस तरह कि खेल करेंगे रास करेंगे और अब कृष्णा ने आकर योग सातना का संदेश हमारे लिए भेजा है तो हमारे मन की जो सारी बाते थी वो मन की मन में ही रह गई कहिए जाई कौन पे उदो नाही परत कही उधव को संभोधित करते हैं कि किसको कहने जाएं हम अपने मन की व्यथा नाही परत कही किसी से भी कहा नहीं जाता अर्थात हम अपने मन की जो व्यथा है वो किसी से नहीं कह सकते और गोपिया कहती है कि हम उधव को अपने प्रेम का संदेश देने का उचित पात्र नहीं मानते हम सरफ ये बाते कृष्ण से ही कर सकते हैं और किसी से यह कहकर संदेश नहीं भेज़ सकते आगे वे कहती हैं कि इतने समय से कृष्ण के लोट आने की आशा को हम आधार मान कर अपने तन मन पर हर प्रकार से विरह की व्यथा सहर थी कि उनके आने से हमारे सारे दुख दूर हो जाएंगे परंदु उन्होंने स्वयम ना कर योग का संदेश भेजा तो अब गोपिया कहते कि अब इन योग संदेश इनी सुनी विरह नी विरह दई अब इन योग के संदेश को सुन सुन कर इस योग साधना के संदेश को सुन कर हम विरहिनी की जो विरह पीड़ा है और ज्यादा भड़क उठी है जो विरह की आग जो है वो और अधिक जलने लगी है चाहती हुती गुहारी जिताईते उरते धार बही और ऐसे समय में जिनको हम अपनी रक्षा के लिए पकारना चाहते थे श्री कृष्ण को वो ही हमारे दुख का कारण है अर्थात उन्होंने स्वयम ना कर हमारे लिए कोई और संदेश भेज दिया है और अब सूरदास कहते हैं कि गोपिया उध्धव को कह रही है कि है उध्धव अब हम धीरज क्यों धारन करें हमसे अब धीरज धारन नहीं किया जाता जब हमारी अश्रा का एक मात्र विकल्प एक मात्र तिन का भी डूब गया है और प्रेम की मर्यादा है कि प्रेम के बदले प्रेम ही दिया जाए पर श्री कृष्ण ने हमारे साथ चल किया है उन्होंने प्रेम की मर्यादा का उलंगन किया है तो अब हमसे धैरे धारन नहीं किया जाता हमारे हरी हारिल की लकरी मानिकरम वचन नंद नंद और यह द्रकरी पकरी जागत सोवत स्वपन दिवशनिसी काना काना जकरी सुनत जोग लागत है ऐसो ज्यों करवी ककरी सूतो व्यादी हमको ले आए देखी सुनी न करी यह तो सूर्त नहीं ले सोपोत इनके मन चकरी हरी प्रभू हारिल एक पक्षी है जो अपने पंजो में हमेशा एक लकडी को दबा कर रहता है लकडी यानि लकडी द्रड द्रडता के साथ करी पकरी पकड़ रखी है जागत सोव जागते वे सोते वे स्वपन दिवस स्वपन में दिवस में निशी रात्री में काना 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 जकरी जपते रहते हैं सुनत सुनकर जोग योग का संदेश लागत है ऐसो जो करवी ककरी करवी कड़ी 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 सूत व्याधि यानि भीमारी देखी सुनिना करें व्याधि मींज भीमारी ने शलब सकता है तो यहां गोप्या कहती है उद्धव से कि हमारे हरी हारिल की लकड़ी की जो श्री कृष्ण है वो हमारे लिए हारिल पक्षी की लकड़ी के समान है जिस प्रकार से हारिल पक्षी अपनी चोंच में अपने पंजों में एक लकड़ी को दबाए रखता है हमेशा और उसको ये विश्वास होता है कि ये ल जीवन का आधार है जीवन का सहारा है मन करमवचन नंद नंद और यह है द्रगरी पकड़ी और हमने अपने मन अपने करम मों चustain को हमने अपने मन वचन ओन कर्म से अपने ह्रदे में धारन किया हुआ है जागत सोवत स्वप्न दिवस दिशी काना काना जकरी और हम तो जागते हुए सोते हुए स्वप्न में दिवस दिन में रातरी में सदैव काना काना ही जपते रहते हैं सुनत जोग लागत है ऐसो जियों करवी ककड़ी और तुम्हारे ये योग की बाति सुनकर योग साधना का संदेश सुनकर तुम्हारा ऐसा लगता है जैसे करवी ककड़ी ये तुम्हारी योग साधना का संदेश तो हमें करवी ककड़ी के समान प्रतीत होता है सू तो व्यादी हमको ले आए व्यादी मींस बिमारी कि ये जो योग साधना की बिमारी तुम हमारे लिए लाए हो हमने तो इसे ना कभी देखा और ना इसके बारे में कभी सुना है ये है तो सूर तिनही ले सोपो जिनके मन चकरी सूर दास कहते हैं कि ये तो तिनही ले सोपो उनको सोप दो उन मनुश्य को दे दो जिनके मन में चकर है यानि जिनका मन कहीं एक जगे पर स्थिर नहीं है क्योंकि हमारा मन तो स्थिर है पहले से ही श्री कृष्ण की भक्ति उनके प्रेम में हमारा मन जकड़ हुआ है तो अब हम अब हमारे मन में तुम्हारे योग साधना की कड़वी ककड़ी का कोई स्थान नहीं है हरी है राजनीती पढ़ाए समुझी बात कहत मदुकर के समचार सब पाए इक अती चतुर हुते पहले ही अपगुरु ग्रंत पढ़ाए बड़ी बुद्धी जानी जो उनकी योग संदेश पठाए उधो भले लोग आगे के परहित डोलत धाए अब अपने मन फेर पाहिए चलेतना हुते चुराए ते क्या अनिती करे आप उन्जे और अनिती छुडा राज-धरम तो यह सूर जो प्रजाना जाही सताए हरी यानि श्रिकृष्ण चतुर यानि बुद्धिमान पहले ही हुते थे बड़ी बुद्धी यानि बहुत बुद्धिमान योग संदेश यानि योग का संदेश पठाए यानि भेजा है परहित यानि दूसरों के हित के दोलत धाई यानि घूमते रहते हैं फिर पाईए यानि फिर पालेंगे दुबारा से पालेंगे जू हुते चुराई जो चुरा लिया था इस प्रद में गोपिया ने संकोच उत्थव से कहती हैं कि है भ्रहमर रूप उत्थव ऐसा प्रतीत होता है कि अब तो श्री कृष्ण ने राजनीती पढ़ ली है आपके योग संदेश को सुनकर तो हम पहले ही समझ गई थी किन्तु अब समचार जानकर पूंड विश्वास हो गया कि श्री कृष्ण राजनीती पढ़कर और ज्यादा चतूर हो गए है एक तो वो पहले ही बहुत चतूर थे व्यंग करते वे श्री कृष्ण पर गुव्यंग करते वे गोपया कहती है कि पहले ही वो बहुत चतूर थे किन्तु अब गुरु गुरंत पढ़ा है किन्तु अब तो उन्होंने राजनीती का गुरंत पढ़ लिया है अपने गुरु से वो राजनीती का गुरंत पढ़ चुके हैं और राज श्रिक्रिष्ण का प्रेम ही परयाप्त है किन्तु वो इतने चतूर इतने चालाक हो गए है व्यंगात्मक्सवर है गोपियों का और गोपिया कहती है कि है उद्धव जी इसमें तुम्हारा कोई दोश नहीं है आप तो भले लोग हैं जो दूसरों के कल्यान करने में आनंद का नुपव करते हैं और हमारा कल्यान करने के लिए यहां पर आए हैं और गोपिया उद्धव से आगे कहती हैं कि हम अपना हरदय वापस ले लेंगे श्री कृष्ण से वापस अपना हरदय पा लेंगे जो वो मतुरा जाते हुए हमसे चुरा कर ले गए थे आश्र है कि जो श्री कृष्ण दूसरों को अन्याय करने से रोकते हैं वे स्वयम अनिती के रास्ते पर क्यों चल रहे हैं वे प्रेम के स्थान पर योग संदेश भीज कर हमारे उपर अन्याय कर रहे हैं उनको राजधर्म नहीं भूलना चाहिए और राजधर्म के अनुसार राजा का धर्म तो यह है कि वे अपने प्रजा को ना सताए बलकि उनकी भलाई का ध्यान लखें। तो ये था पाठ सूर के पद आशा करती हूं आपको अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।